सबसे पहले load factor की अगर डेफिनेशन पूछ ली जाए तो load factor की बेसिकली डेफिनेशन सिंपल सी होती है, average load divide by maximum demand. देखो ये सारे शब्द तुम्हें सुने हुए मिल रहे होंगे, अभी हमने पीछे जब चार्ट देखा था लोड कर्व का तो वहां पे यही सारे तीन चार पॉइंट हमने देखे। जब भी आप एक लोड कर्व का चार्ट बनाते हो, ठीक है, तो वहां पे हम इन्हीं सब चीज़ों को डिस्कस करते हैं। एवरेज लोड वहां पे बनाते हैं, मैक्सिमम डिमांड बनाते हैं, प्लांट कैपेसिटी, तो उन्हीं सब में खेल रहे हैं बेसिकली हम लोग। तो load factor बेसिकली ये बताता है कि एवरेज लोड कितना है किसी स्टेशन पे डिवाइड बाई उसकी मैक्सिमम डिमांड कितनी जा सकती है, ठीक है। तो यहाँ पे ये इसका इंपॉर्टेंस क्या है, फिजिकल सिग्निफिकेंस क्या है, तो load factor बेसिकली एक सिग्निफिकेंस तो ये है कि ये बताता है कितने एफिशिएंटली इलेक्ट्रिक पावर को यूटिलाइज किया जा रहा है। ना अब ये जरा समझते हैं। तो देखो यहाँ पे फॉर एग्जाम्पल हम लोड कर्व बनाते हैं, वहाँ से अच्छे से समझ में आएगा। तो मान के चलते हैं ये टेढ़ा मेढ़ा सा एक लोड कर्व है, एक आ, कह सकते हो किसी भी पर्टिकुलर स्टेशन का लोड कर्व हमने बना लिया है डेली का, ठीक है। अब इसका एवरेज निकालोगे तो ये आ गया इसका एवरेज लोड, यानी कि अगर हम बात करते हैं daily daily load load curve की, तो ये डेली लोड कर्व हो गया, एवरेज लोड आ गया, डेली एवरेज लोड। नाउ अगर हम यहाँ पे देखें ये हो गया एवरेज लोड, मैक्सिमम डिमांड कहाँ पर है, ये है इसकी मैक्सिमम डिमांड, बिल्कुल पीक पॉइंट, समझ में आ रही बात है, ये हो गई maximum demand. Now plant capacity हमेशा ज़्यादा होगी मैक्सिमम डिमांड से, ये मैंने आपको लास्ट लेक्चर में बताया था। ये हमेशा याद रखना होगा कि प्लांट की जो कैपेसिटी होती है वो must be greater than the maximum demand. क्यों? क्योंकि हम चाहते हैं कि हम जो भी प्लांट लगा रहे हैं वो हंड्रेड परसेंट कैपेबल होना चाहिए उस मैक्सिमम पीक डिमांड को फुलफिल करने के लिए किसी भी इंस्टेंट पे जो आ सकती है। तो इसीलिए जो प्लांट की कैपेसिटी होती है वो बेसिकली मैक्सिमम डिमांड के बेसिस पे डिसाइड की जाती है, ठीक है, क्लियर हो गया यहाँ पे। तो ये तीन चीज़ें आपको समझ में आ गई थी, कई बार चर्चा कर चुके हैं ना। अब देखो अगर इसको कर्व को बहुत ध्यान से देखो तो यहाँ पे ये जो एरिया देख रहे हो ना प्लांट कैपेसिटी और एवरेज लोड के बीच का, इसको कहते हैं अंडर यूटिलाइजेशन। ये दिखा रहा है कि तुम्हारी मशीन जो जो अल्टरनेटर है, जो यूटिलिटी है, वो अंडर यूटिलाइज चल रही है। अब ये कैसे, इसको जरा ध्यान से समझते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट, ठीक है। देखो प्लांट कैपेसिटी यानी कि हमारा जो हमने फॉर एग्जांपल जो भी हमने अपना प्लांट सेटअप किया है, जो भी हमने thermal power plant, nuclear, hydro जो भी लगाया है, उसकी सर्टेन कैपेसिटी होगी। मान के चलते हैं पचास मेगावाट की उसकी कैपेसिटी है, एक एग्जाम्पल समझ रहे हैं, ठीक है। तो अब ये पचास मेगावाट की लगाई, मैक्सिमम डिमांड कितनी है, मान के चलते हैं मैक्सिमम डिमांड तुम्हारी है फोर्टी सिक्स मेगावाट, ठीक है, ये हो गया। एवरेज लोड कितना है, एवरेज लोड है तुम्हारा ट्वेंटी एट मेगावाट, ठीक है। अब देखो एवरेज लोड का मतलब क्या होता है, एवरेज लोड का मतलब होता है कि मैक्सिमम टाइम तुम्हारा स्टेशन जो है वो इसके आसपास की पावर बना रहा होगा। समझ में आ रही है, यानी कि समझ में आ रहा है, यानी कि जनरली अगर हम बात करते हैं, जनरली जो तुम्हारी यूटिलिटी है, जनरली जो यूटिलिटी है वो जो पावर जनरेट कर रहा है या वो अल्टरनेटर जो पावर को बना रहा है वो अप्रॉक्स अट्ठाईस मेगावाट के टाइम ज़्यादातर इतनी ही इतनी ही यूनिट्स को या इतनी पावर को बना के डिलीवर कर रहा है। समझ में आ रही बात है, ये होता है एवरेज लोड, ठीक है, कि ऑन एन एवरेज तुम्हारे हर घंटे जो तुम्हारा जनरेटर है, जो तुम्हारा स्टेशन है, उस पर कितना लोड है। तो अब देख सकते हो तुमने प्लांट लगाया पचास मेगावाट का, चल रहा है वो मैक्सिमम टाइम अट्ठाईस मेगावाट, तो पचास से अट्ठाईस के बीच का जो गैप है ना, this is what we call under utilization, मतलब तुम अंडर रेटेड चला रहे हो, ठीक है। हमने यानी कि जो अपना प्लांट लगाया था वो पचास मेगावाट का था, या अल्टरनेटर जो खरीद के लाए थे वो पचास एम वी ए का था एग्जाम्पल के तौर पे, और चला कितने पे रहे हैं, अट्ठाईस अट्ठाईस एम वी अट्ठाईस एम वी पे, चलो इसको इस तरीके से ट्रीट कर लेते हैं, ठीक है। एक यूनिटी पावर factor अगर ले लेते हैं, ठीक है, एक जस्ट एन एग्जांपल ले रहा हूँ। तो यानी कि हम चला किस पर रहे हैं, उसके अट्ठाईस मतलब अट्ठाईस जो भी है थोड़ा सा लो रेटिंग पे चला रहे हैं। क्लियर हो रहा है यहाँ पे, समझ में आ रही बात है। ये मैंने एम वी एम क्यों ले लिया, क्योंकि आपको याद रखना है जब भी हम बात करते हैं अल्टरनेटर की या किसी भी ऐसी चीज़ की तो हमेशा एम वी ए में उनकी यूनिट को लिखा जाता है। क्लियर हो रहा है यहाँ पे, समझ में आ रही बात है। तो ये चीज़ समझ में आ गई होगी। यानी कि क्या हुआ कि हमारा प्लांट जो कैपेसिटी थी, प्लांट जो डिलीवर करने के लिए बना है, वो अट्ठावन मेगावाट तक के लिए हमने उसको तैयार किया है। पचास मेगावाट, सॉरी पचास मेगावाट तक के लिए हमने उसको तैयार किया है। और चला कितने पर रहे हैं, जनरली अट्ठाईस मेगावाट पे चला रहे हैं, ठीक है। अब क्यों अट्ठाईस पे चला रहे हैं, क्योंकि हम जानते हैं भाई power generated must be equal to the power demanded. तो अगर हमारी पावर डिमांड अट्ठाईस है तो पावर जनरेट भी हमें अट्ठाईस की ही करनी पड़ेगी। That is the point, ठीक, क्लियर हो रहा है यहाँ पे। बहुत बहुत एक एक इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, कॉन्सेप्ट समझ लो, सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगे, ठीक है। तो अब देखो हो क्या रहा है, तुमने बनाया था प्लांट पचास के लिए, चला रहे हो अट्ठाईस पे, तो ये जो डिफरेंस है, ये जो डिफरेंस देख रहे हो ना, ये इसका, इसको हम कहेंगे अंडर रेटेड लोड, यानी कि अंडर लोडेड कंडीशन कहलाएंगी। क्लियर हो रहा है। और ये बात आपने अच्छे से मशीन में पढ़ी होगी, नहीं पढ़ी है तो अपने दिमाग में बैठा लो। जब भी कोई मशीन बिलो रेटेड चलाई जाती है तो उसका जो ऑपरेशन होता है वो अनइकोनॉमिकल ऑपरेशन होता है, अनइकोनॉमिकल। समझ में आ रही बात ये? यानी कि अगर तुमसे कोई कह रहा है कि भाई आपने मशीन खरीद के लाए हो, आप चाहते हो उससे मैक्सिमम एफिशिएंसी मिले हमें, तो मैक्सिमम एफिशिएंसी के लिए यानी कि मैक्सिमम एफिशिएंसी मिले, मिनिमम लॉसेज हो और मैक्स और बहुत इकोनॉमिकल पड़े, तो उसको तुम्हें रेटेड कंडीशन में चलाना पड़ेगा। ये बात हम लोग बहुत अच्छे से जानते हैं, इसीलिए रेटिंग दी होती है। तो हम चाहते हैं कि रेटेड लोड पे ही चले, लेकिन अगर आप उसे अंडर लोड चलाओगे तो ऑब्वियस सी चीज़ है वहाँ पे लॉसेज ज़्यादा होंगे और अंडर यूटिलाइजेशन होगा। अंडर यूटिलाइजेशन होगा तो poor efficiency. So that is why load factor जो है वो ये डिसाइड करता है कि कितनी एफिशिएंटली आपने इलेक्ट्रिक पावर को यूटिलाइज किया है। बात समझ में आ रही है, क्लियर हो रहा है यहाँ पे। अब ये कैसे डिसाइड करता है, तो देखो एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़, बहुत इंपॉर्टेंट यहाँ पे, इतनी समझ में आ गई यहाँ पे। देखो तो प्लांट कैपेसिटी और एवरेज लोड, इनके बीच का जो डिफरेंस है वो यूटिलाइजेशन को डिफाइन कर रहा है, और प्लांट कैपेसिटी डिसाइड की जा रही है मैक्सिमम डिमांड के द्वारा, इसीलिए मैं ये बात कह रहा हूँ। अभी आगे और समझ में आएगा, इसको और डिटेल में देखेंगे, ग्राफ से समझेंगे इस चीज़ को, बहुत डिटेल में जाएंगे आज हम लोग load factor के, ठीक है। तो यहाँ पे load factor समझ में आ गया। तो basically it represent the utilization of power plant, ये बताता है कि कितना पावर प्लांट आपका यूटिलाइज हो रहा है, यानी कि जो तुमने कैपेसिटी लगाई है, तो ये एक तरीके से रिफ्लेक्ट करता है कि load factor ये बताता है कि उस पर किस factor का लोड है और उसी के अकॉर्डिंग वो प्लांट को यूटिलाइज किया जाता है। क्लियर हो गया यहाँ पे। तो हम यहाँ से देख सकते हैं जितना ज़्यादा डिफरेंस होगा एवरेज और मैक्सिमम डिमांड में, ठीक है, उतना ज़्यादा लोअर यूटिलाइजेशन होगा पावर प्लांट का। देखो देख सकते हो एवरेज लोड और मैक्सिमम डिमांड में जितना ज़्यादा डिफरेंस होगा उतना ज़्यादा डिफरेंस होगा प्लांट कैपेसिटी में।
और एवरेज लोड में, और उतना ही ज़्यादा यहाँ पे अंडर यूटिलाइजेशन होगा। क्लियर हो रहा है यहाँ पे? ठीक है, देखो यहाँ पे मैंने मैक्सिमम डिमांड क्यों लिखा, एक बड़ा इंपॉर्टेंट टर्म है। मैक्सिमम डिमांड इसलिए यहाँ लिखा है क्योंकि प्लांट की कैपेसिटी हमेशा मैक्सिमम डिमांड से ही डिसाइड होती है। क्लियर हो रहा है यहाँ पे? तो प्लांट की कैपेसिटी कोई अपने आप में इंडिविजुअल टर्म नहीं है, यानी कि मैं अपने मनचाहा प्लांट कभी नहीं लगा सकता। मैं कहूँ कि नहीं यार मैं जो है बरेली के लोड को उठाने के लिए 50 मेगावाट का प्लांट लगाऊंगा, नहीं, ऐसा नहीं होता भाई। ठीक है, आपको वहाँ की मैक्सिमम डिमांड को स्टडी करना पड़ेगा, उसके बेसिस पे आप प्लांट की कैपेसिटी डिसाइड कर सकते हो। क्लियर हो रहा है यहाँ पे, समझ में आ रही बात ये? तो प्लांट की कैपेसिटी जो होगी वो on the basis of maximum demand decide होती है। तो इसलिए हम डायरेक्टली यहाँ पे लिख सकते हैं कि average load and maximum demand का जो डिफरेंस है ये डिसाइड करेगा प्लांट कैपेसिटी को, और वहीं से डिसाइड होता है यूटिलाइजेशन। तो जितना ज़्यादा इनके बीच का डिफरेंस, जितना ज़्यादा लार्जर द डिफरेंस, जितना ज़्यादा लार्ज होगा उतना ज़्यादा अंडर यूटिलाइजेशन होगा, यानी कि उतना लोअर यूटिलाइजेशन होगा Power Plant का। सीधी सी बात है कि ब-, लगाया था 50 मेगावाट के लिए, चल रहा है 28 मेगावाट पे, तो काफ़ी ज़्यादा अंडर यूटिलाइज चल रहा है। क्लियर हो गया यहाँ पे, और उतना पुअर load factor होगा। क्लियर हो गया यहाँ पे, समझ में आ गया। इसको वाइस वर्सा भी ले सकते हो, जितना पुअर load factor, इसको दोबारा रिवर्स करके अगर हम देखें तो जितना पुअर load factor, ठीक है, उतना ज़्यादा difference between maximum demand and average load, और उतना ही poor utilization of power plant. ठीक है, समझ में आ रही बात ये। तो इसको वाइस वर्सा भी ट्रीट कर सकते हो। तो ऐसे दोनों तरीके से हम इसको समझ सकते हैं ना। अब जरा और डिटेल में जाते हैं। आइडियल load factor क्या होता है, यानी कि हम अगर चाहते हैं, हम यूटिलिटी एज ए यूटिलिटी हमारे लिए आइडियल क्या चीज़ होगी, तो आइडियल ये होगी कि हमारे पास कुछ ऐसा लोड करवा जाए, यानी कि एक कांस्टेंट लोड आ जाए जिससे average load equal to maximum demand हो जाए। अगर किसी भी समय में अगर मैं तुमसे कहूँ कि आइडियली तुम क्या चाहते हो, जैसे होता है ना कि भाई आप आइडियली क्या चाहते हो किसी भी सिचुएशन से, तो अगर एक पावर सिस्टम से पूछोगे, Power Plant से पूछोगे कि यूटिलिटी से पूछोगे कि वो क्या चाहता है, तो वो चाहता है कि जो लोड है उसकी एवरेज वैल्यू इक्वल हो जाए मैक्सिमम डिमांड पे, यानी कि एक तरीके से मैं कह सकता हूँ लोड क्या हो, लोड कांस्टेंट लोड आ जाए हमारे पास। तो हम क्या चाहते हैं, एक कांस्टेंट लोड। हम लोग ज़िंदगी भर कांस्टेंट लोड की उ-, उम्मीद रखते हैं कि हमें हमारे स्टेशन पे कांस्टेंट लोड मिल जाए। क्यों? क्योंकि बड़ा आसान हो जाएगा। कांस्टेंट लोड होगा तो एवरेज और मैक्सिमम डिमांड बराबर हो गई। अब अगर एवरेज और मैक्सिमम बराबर है तो यहाँ पे इनके बीच में कोई डिफरेंस ही नहीं रहेगा, तो प्लांट कैपेसिटी मान के चलते हैं ये हो गई, this one is your plant capacity, maximum से जस्ट ऊपर थोड़ी सी प्लांट कैपेसिटी। तो अब देख लो प्लांट कैपेसिटी थी 50 की और चला रहे हो 48 पे, बहुत ही बढ़िया है यार, ये तो बहुत ही अच्छा आइडियल केस हो गया एकदम, समझ में आ रहा है। और अगर ये हमेशा ऐसा रहेगा तो हम प्लांट कैपेसिटी 50 क्यों रखेंगे, हम प्लांट कैपेसिटी को भी भाई 48 रख देंगे, मैट मीट करा देंगे बिल्कुल, तो 100% एफिशिएंसी चला सकते हैं। But again this is an ideal condition जो कि कभी ज़िंदगी में एग्जिस्ट नहीं करती है। अरे यार कभी ऐसा होता है क्या कि तुम जो प्लान करके जाओ लाइव वैसी चल जाए? ऐसा नहीं होता ना। तो वैसे भी Power Plant में भी ऐसा नहीं होता।
ऐसा नहीं होता कि सब लोग जितना लोड होना चाहिए उस समय उतना ही लोड वो चला रहे हैं, ऐसा कभी नहीं होता। So this is the ideal load factor. तो समझ में आ रहा है? तो हम क्या चाहते हैं, आइडियली क्या चाहते हैं कि हम चाहते हैं कि लोड हमारा कांस्टेंट रहे ऑल द टाइम। क्लियर हो गया यहाँ पे? तो load factor अगर हम इस कंडीशन में निकालें एवरेज अपॉन मैक्सिमम, इसकी वैल्यू निकल के आ जाएगी वन। समझ में आ रहा है? तो इसीलिए मैक्सिमम वैल्यू किसी भी load factor की वन हो सकती है और प्रैक्टिकली बात करें तो हमेशा लेस देन वन होगी। तो प्रैक्टिकली डिजायर, अच्छा चलो ये तो आइडियल कंडीशन हो गई यार, ये तो आपने जो सर बात कही ना, ये एक आइडियल चीज़ है, रियलिटी में एग्जिस्ट नहीं करती। तो रियलिटी में डिजायर क्या होनी चाहिए? जैसे कोई कहे कि हमारी सब चीज़ें अच्छी हो जाएंगी, ये तो संभव नहीं है। तो प्रैक्टिकल डिजायर भी तो एक चीज़ होती है ना कि प्रैक्टिकली तुम क्या चाहते हो। चलो अच्छा ठीक है, आइडियल नहीं लेकिन फिर भी क्या चाहते हो अच्छे से अच्छा। तो अच्छे से हम अच्छा हम ये चाहते हैं कि हमारा जो एल एफ है यानी कि load factor वो should be close to one, यानी कि जितना ज़्यादा वन के करीब हो सके, यानी कि पॉइंट एट, पॉइंट नाइन, ये जितना ज़्यादा वन के करीब होगा उतना अच्छा हमारा load factor होगा। क्लियर हो रहा है यहाँ पे? समझ में आ रही बात है? इतनी समझ में आ रही है? तो पॉइंट वन, पॉइंट एट का मतलब जो मैक्सिमम डिमांड है, यानी कि अगर हम बात करें किसी कर्व में, ये कर्व है, तो पॉइंट एट, पॉइंट वन का मतलब जो एवरेज लोड है वो must be close to the maximum demand, यानी कि बहुत इंपॉर्टेंट एवरेज लोड। यहाँ भी ये एक एक बड़े इंपॉर्टेंट नगेट्स, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट दे रहा हूँ, डायरेक्ट इस पे क्वेश्चन मिल जाएगा आपको। Average load must be close to the maximum demand. जितना ज़्यादा एवरेज लोड मैक्सिमम डिमांड के क्लोज होगा भैया उतना अच्छा load factor होगा। बहुत डिटेल में जा रहे हैं हम लोग, बिल्कुल इस समय डीप में डाइव कर रहे हैं, तो यहाँ पे सोना निकलने, सॉरी वो मोती मिलने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं, तो इसलिए बहुत ध्यान से एक एक पॉइंट को समझते चलना, ठीक है। इतना डिटेल कहीं पे भी तुम्हें नहीं मिलेगा, बहुत रेयर, रेयर ऑफ रेयरिटी है। बहुत सारा रिसर्च मैंने किया है इस चीज़ को तैयार करने के लिए, इन लेक्चर्स को, तो बहुत ध्यान से इसको समझो, ठीक है। तो हम क्या कह रहे हैं, आइडियल load factor मतलब हम कब हमें हम प्रैक्टिकली डिजायर क्या होनी चाहिए कि हमारा एवरेज लोड जितना ज़्यादा क्लोज हो सकता है मैक्सिमम डिमांड से उतना अच्छा load factor होगा, ठीक है। तो अगर मान के चलते हैं, यानी कि यहाँ से एक बार डायरेक्ट आ जाती है, दो प्लांट हैं, ठीक है, दो प्लांट हैं, प्लांट ए और प्लांट बी। अब प्लांट ए जो है इसका अगर load factor जो है वो है पॉइंट एट और प्लांट बी इसका जो load factor है पॉइंट नाइन। तो यहाँ से केवल अगर तुम्हें load factor मैं बता दूं ना, तो तुम यहाँ से एक चीज़ डायरेक्टली कह दोगे कि प्लांट बी जो है इसके अंदर एवरेज और मैक्सिमम डिमांड का जो गैप है, जो गैप है वो क्या है, वो कम है, जबकि पॉइंट एट वाले का एवरेज और मैक्सिमम डिमांड के बीच में जो गैप है वो ज़्यादा है compare to the plant B. एक बात तो ये कह सकते हो। दूसरी बात क्या कह सकते हो कि प्लांट बी जो है ये इफेक्टिवली यूटिलाइज करेगा जनरेटेड पावर को, जबकि ये क्या करेगा, ये अनइफेक्टिव है compare to the plant B. Effective ये भी है पर प्लांट बी के कंपैरिजन में अनइफेक्टिव है। समझ में आ रही है? तो देखो केवल load factor अगर तुम्हें पता चल जाए किसी स्टेशन का तो वहां से ये सारी जानकारियां निकाल सकते हो कंपेयर करके। क्लियर हो रहा है यहाँ पे? तो load factor जितना ज़्यादा उतना कम डिफरेंस एवरेज और मैक्सिमम के बीच में। क्लियर हो गया?
ठीक है। तो load factor जितना क्लोज होगा उतना कम डिफरेंस होगा एवरेज एंड मैक्सिमम डिमांड के बीच में। अब जरा इसको ग्राफिकली और सीखते हैं, मजा आ रहा है, आई होप समझ में आ रहा होगा यार। मेरा यही काम है, सबसे बेस्ट कमेंट जो मेरे लिए होता है, जो बहुत सारे लोग मुझे ये कमेंट करते हैं कि सर आपका लेक्चर देखने के बाद प्यार हो गया सब्जेक्ट से, that is the that is the only thing which I required. मुझे इससे मतलब नहीं है कि तुम्हारा एग्जाम निकल गए या तुम्हारा कुछ वो हो गया, ये तुम्हारी अपनी मेहनत है यार। मेरा काम ये है कि तुम्हें सब्जेक्ट से प्यार करवा देना, तुम्हें सिखा देना कि भाई कैसा काम होता है सिस्टम के अंदर, इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग क्या है उससे रूबरू कराना। तो ये इस पर पूरा फोकस रहता है मेरा। खैर आगे चलते हैं। तो अब जरा इसको और अच्छे से समझते हैं, जिसको अब तक समझ में नहीं आया वो अब ग्राफिकली एक बार और देख लेते हैं, ठीक है। तो डायग्राम से समझते हैं, जरा लोड कर बना के देखते हैं। तो एक प्लांट है ए, ठीक है, एक बंदे का है ये स्टेशन, ये मान लेते हैं, ये हो गया, ये उसका लोड कर्व है उसके ऊपर। वहीं पे एक दूसरा प्लांट है प्लांट बी, उसका लोड कर्व कुछ ऐसा है, ठीक है। अब देखो इन दोनों लोड कर्व के अंदर डिफरेंस क्या है। पहले वाले लोड कर्व की बात कर लें तो ये मान के चलते हैं इनका एवरेज लोड है और ये इसकी मैक्सिमम डिमांड है, समझ में आ रहा है। वहीं दूसरे वाले की बात कर लेते हैं तो ये इसका एवरेज लोड है और ये इसकी मैक्सिमम डिमांड। अब देखो देखते ही देखते ही तुम बता दोगे कि पहला वाला जो लोड कर्व ए है, यहाँ से क्या क्या चीज़ें, केवल कर्व से देख के क्या क्या बता सकते हो। इसका भैया load factor जो होगा वो पुअर होगा, क्यों? क्योंकि एवरेज और मैक्सिमम के बीच में काफ़ी गैप है। इसका, इसका load factor जो होगा वो गुड होगा, क्यों? क्योंकि एवरेज और मैक्सिमम के बीच में गैप कम है। समझ में आ रही बात? ये पहली चीज़, ये देखते ही बता दोगे, कुछ कोई कुछ बोलेगा ही नहीं, तुम डायरेक्ट बता दोगे, केवल इन्फॉर्मेशन। यानी कि दूसरे क्या कह सकते हो, इसका load factor जो होगा वो क्लोज, इसका जो sorry far from one, far from one, one से दूर होगा। दूसरी क्या कह सकते हो, इसका जो load factor होगा वो क्लोज टू वन। देखो देखते ही ये सारी इंफॉर्मेशन खुद ब खुद, देखो यही यार इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग की ब्यूटी है। मतलब it is just like an art. अगर तुम्हें इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग आती है तो तुम वो चीज़ें देख पाओगे जो एक आम इंसान नहीं देख सकता। अगर मैं किसी एक आम इंसान से कहूँ इस कर्व को देख के क्या बता दोगे, वो कहेगा भाई ये कर्व है, ये लाइन है, ये है, बस। लेकिन तुम एज एन इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग अगर तुमने सीखी है तो तुम बहुत कुछ, तुम एक मल्टीपल चीज़ें देख सकते हो, एक नए आयाम खुल जाते हैं अगर आप इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग को डीप में जाके पढ़ते हो तो। तुम, तुम्हारे लोगों के लिए एक कर्व है, तुम्हारे लिए यहाँ से पूरे प्लांट को तुम देख सकते हो, ठीक है। जैसे शेरलॉक होम्स की मूवी में दिखाते हैं ना, वो विजुलाइज कर लेता है, बिल्कुल वैसे ही। तो लोड कर्व, अगर तुम्हें मैं ये कर्व देता हूँ और ये देता हूँ और तुमने इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग ढंग से पढ़ी हुई है तो तुम देख के ईजिली, मतलब तुम मल्टीपल चीज़ें बता सकते हो एक तरीके का, और इंसान सोचेगा ये कैसे बता ले रहा है, तो उसके पीछे रीज़न क्या है, तुमने अगर डीप स्टडी की हुई है तो देखने वाले के लिए एक वायर है, लेकिन तुम्हारे लिए वहाँ पे स्टैंडर्ड कंडक्टर्स हैं, कोरोना है, रेजिस्टेंस है, इंडक्टेंस है, ये किसी को नहीं दिख रहा होगा, लेकिन एज एन इलेक्ट्रिकल इंजीनियर ये सारी चीज़ें तुम देख सकते हो। So that is the beauty यार, ये अपने आप में एक, एक चमत्कार जैसा है, तो इसको एंजॉय करना सीखो। That is the real love of electrical engineering. समझ में आ रही बात है, रियल ब्यूटी है ये। चलो वापस आते हैं, तो ये हो गया load factor. यहाँ से ये दो चीज़ें देख के बता सकते हो। एक चीज़ और बता सकते हो कि प्लांट ए जो है ये इफेक्टिवली यूटिलाइज करेगा जो पावर जनरेट कर रही है, सॉरी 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 यार, पुअरली यूटिलाइज करेगा जो पावर जनरेट हो रही है, जबकि जो प्लांट बी है ये इफेक्टिवली यूटिलाइज करेगा जो पावर जनरेट हो रही है, यानी कि इफेक्टिव जनरेशन इसके अंदर हो रहा होगा। ठीक है, समझ में आ रही बात है, क्योंकि हम लोग यहाँ पे देख सकते हैं अंडर यूटिलाइजेशन कम है। ठीक है, तो चौथा पॉइंट भी डाल देते हैं, यहाँ पे अंडर यूटिलाइजेशन ज़्यादा है और यहाँ पे अंडर यूटिलाइजेशन जो है वो कम है। समझ में आ रही बात है? तो ये सारी चीज़ें तुम इस कर्व को देख के बता सकते हो। चलो एक बार और इसके हिसाब से चलते हैं, जरा स्लाइड देख लेते हैं क्या कह रही है। So this is your plant capacity, यानी कि अगर कर्व प्ला, प्लांट ए की बात करेंगे तो उसमें प्लांट कैपेसिटी हमें यहाँ पे कुछ रखनी पड़ेगी, मैक्सिमम डिमांड के ऊपर कुछ नया नहीं है। ऐसी प्लांट बी में भी हमें प्लांट कैपेसिटी ऊपर रखनी पड़ेगी। ना अब देखो अगर हम प्लांट ए की बात करते हैं तो इसके अंदर देख रहे हो कितना ज़्यादा अंडर यूटिलाइजेशन है, मतलब प्लांट तुम्हें खूब हाई कैपेसिटी का रखना है और जो चलाओगे उसे जनरली जो चलाओगे वो काफ़ी कम रेटिंग पे चलाओगे। तो क्योंकि अंडर रेटिंग पे चलाओगे, अंडर लोडेड कंडीशन में चलाओगे, तो ऐसे केस में क्या होगा भाई, प्लांट जो तुम्हारा होगा वो बहुत ही ख़राब परफॉर्मेंस देगा। कि भाई तुम्हारी ऐसे फॉर एग्जांपल बिल्कुल वैसा ही है कि जो तुम्हारा अगर कोई बाइक है या कुछ भी चलने के लिए बना है इकोनॉमिक उसमें और तुम उसे चला रहे हो अंडर में, तो ऐसे में क्या होगा वो उसकी डीरेटिंग होती रहती है, तो ख़राब बात है। समझ में आ रही है। वहीं पे अगर दूसरे केस की बात करें प्लांट बी की, तो देख सकते हो यहाँ पे कितना ज़रा सा अंडर यूटिलाइजेशन है, यानी कि बहुत कम गैप है, यानी कि तुमने जो सेट करी है प्लांट की कैपेसिटी और जो, जो जनरली चलाते हो वो रेटेड के क्लोज टू चला रहे हो। देखो एक रूल ऑफ थंब ऐसा है ना, पिचहत्तर परसेंट, बहुत ध्यान से समझ लेना, पिचहत्तर परसेंट ऑफ रेटेड कैपेसिटी पे अगर तुम कोई प्लांट को रन करते हो रेटेड कैपेसिटी पे पिचहत्तर परसेंट और मोर, तो वहाँ पे हमें इकोनॉमिक ऑपरेशन देखने को मिलता है। इकोनॉमिक ऑपरेशन और एक यूनिट की जो कॉस्ट होगी, वन यूनिट की जो कॉस्ट होती है ना, cost of generation of one unit, one unit cost जो होती है वो उसकी जो जनरेट करने की जो कॉस्ट है वो क्या होगा, काफ़ी ज़्यादा लो होती है। समझ में आ रही बात है? तो यानी कि अगर तुम पिचहत्तर परसेंट ऑफ रेटेड कैपेसिटी या उससे ज़्यादा पे अगर अपने प्लांट को रन करा पा रहे हो तो ऐसे में जो तुम पावर बनाओगे उसकी एक यूनिट की जो कॉस्ट आएगी वो काफ़ी कम आएगी, यानी कि बहुत सस्ती बिजली बनेगी और इकोनॉमिक ऑपरेशन होगा। समझ में आ रही बात है? वहीं पे अगर तुम पिचहत्तर परसेंट से बिलो चले जाते हो, यानी कि अगर बिलो, बिलो 75% अगर अपने प्लांट को चला रहे हो तो ऐसे केस में एक यूनिट की जो कॉस्ट आएगी वो काफ़ी ज़्यादा हाई आएगी, इसलिए तो बिल भी ज़्यादा देना पड़ेगा। यानी कि सोच के देखो, ये जो प्लांट बनता है मान के चलते हैं ये हमारी टाटा पावर है, just an example Tata power, और ये वाले जो हैं ये एक अदानी पावर ले लेते हैं, ठीक है। दो तुम्हें यूटिलिटी पावर प्रोवाइड कर रही हैं। अब जो, जो टाटा पावर वाले जो पावर प्रोवाइड कर रहे होंगे ना, क्योंकि इनके अंदर बहुत गैप है मैक्सिमम और एवरेज लोड के अंदर और अंडर यूटिलाइजेशन बहुत ज़्यादा है, तो यानी कि बिलो 75 रेटेड, देखो मान के चलते हैं अगर ये रेटेड कैपेसिटी है तो 75% कुछ ये होगा, this is your 75% of rated capacity, और तुम चला रहे हो यहाँ पे, समझ में आ रही बात है, ऑन एन एवरेज यहाँ चला रहे हो, तो ये बिलो 75% चले गए। तो ये जो पावर जनरेट कर रहे होंगे ये मान के चलते हैं दो रुपये पर यूनिट जनरेट कर रहे हैं, ठीक है, दो रुपये, और तुम्हें बेचेंगे कितने पे, तीन रुपये में बेचेंगे। भाई कुछ अपना प्रॉफिट भी तो निकालेगा यार बंदा, प्लांट केवल तुम्हारे लिए थोड़ी लगाया है, तो तीन रुपये मान के चलते हैं। तो टाटा वाले जो तुम्हें पावर खरीदने जाओगे ये तीन रुपये पे दे रहे हैं। वहीं पे अदानी वाले जो हैं इनके बीच में बहुत कम गैप है, तो ये सेवेंटी फाइव परसेंट मान के चलते हैं, दिस इज योर, ये ले लेते हैं यार, बहुत नीचे बना दे, seventy five percent of rated capacity, तो ये अंडर यानी कि in the 75% of rated capacity operate कर रहे हैं ऑन एन एवरेज, तो इनकी जो कॉस्ट ऑफ जनरेशन आएगी वो आएगी 0.5, यानी कि पा-, पचास पैसे, पचास पैसे पर यूनिट इनकी कॉस्ट ऑफ जनरेशन आ रही है। अब ये क्या करेंगे, अगर ये तुम्हें दो रुपए में भी पावर बेच दें, दो रुपए में भी, तो तुम कौन सी लोगे? ये तीन में बेच रहा है, ये दो रुपए में बेच रहे हैं, तो अदानी की लोगे, तो प्रॉफिट भी इनका ज़्यादा हो रहा है। देखो समझ में आ रहा है, ये दो रुपए में बचा रहे थे, प्रॉफिट कट करके ये तुम्हें बेच रहे हैं, ये एक रुपये प्रॉफिट कमा रहे हैं। अगर कोई टाटा के नाम पे लेने चला भी गया। और अदानी जो है ये कितने बना रहे हैं, ये बना रहे हैं जीरो पॉइंट फाइव पे, यानी कि डेढ़ रुपये तो पहले तो ही प्रॉफिट निकाल रहे हैं, यानी कि समझ रहे हो, प्रॉफिट देख रहे हो, ये पॉइंट फाइव रुपीज़ ज़्यादा निकाल रहे हैं, पचास पैसे ज़्यादा प्रॉफिट बना रहे हैं। और दूसरी बात, ये इनको कंज्यूमर को भी सस्ती पड़ रही भाई, दो रुपए में मिल रही है, तो एक रुपए कंज्यूमर का बच रहा है, यानी कि दोनों तरफ फायदे। तो that is the beauty of load factor. तो ये हम चाहते हैं कि ये मिनिमम हो, समझ में आ रही बात ये। तो इनको अगर कंपेयर करें तो maximum demand minus average load, अगर इनके बीच का गैप देखें तो ये ए का ज़्यादा है कंपेयर टू द बी, तो ऑब्वियस चीज़ है अंडर यूटिलाइजेशन ए में ज़्यादा होगा बी के कंपैरिजन में, तो load factor ए का जो होगा वो कम होगा, पुअर होगा compare to the load factor B. ये वही सारी चीज़ें जो हमने पीछे निकाली थी, बस वो हमने व्हाइट कलर से गंदी संदी राइटिंग में लिखा था, ये हमने चमचमाती राइटिंग में कलरफुल लिख दिया आपके लिए, समझ में आ रहा है। तो जो लोग नोट्स बना रहे हैं वो यहाँ से बना सकते हैं। एक चीज़ बड़ी इंपॉर्टेंट याद रखना, अंडर यूटिलाइजेशन की जब भी बात कही जाएगी तो वो plant capacity and average load के बीच की बात होगी, समझ में आ रही बात ये, क्लियर हो रहा है। यहाँ पे plant capacity and average load के बीच की कहानी को हम लोग प्लांट इसमें अंडर यूटिलाइजेशन के बेसिस पे कंसिडर कर रहे हैं। लेकिन फिर मैक्सिमम डिमांड, मैक्सिमम डिमांड क्यों चिल्ला रहे हो? तो मैक्सिमम डिमांड हम लोग इसलिए चिल्ला रहे हैं क्योंकि प्लांट कैपेसिटी खुद का कोई वजूद नहीं है, वो on the basis of maximum demand he decide होती है, तो इसलिए हम लोग मैक्सिमम डिमांड को यहाँ पे प्लेस कर रहे हैं, समझ में आ रही बात ये। इसलिए हम लोग क्योंकि प्लांट कैपेसिटी जो बनाएंगे वो on the basis of maximum demand होगी, तो इसलिए मैक्सिमम डिमांड को हम लोग यहाँ पे प्लेस कर रहे हैं, समझ में आ गई बात ये, क्लियर हो गया यहाँ पे। तो यहाँ पे पुअर यूटिलाइजेशन एंड यहाँ पे गुड यूटिलाइजेशन। अब इंपॉर्टेंट फीचर थोड़े से समझ लो यार, इंपॉर्टेंट फीचर क्या क्या है। तो पहला इंपॉर्टेंट फीचर, load factor जो होगा वो हमेशा लेस देन वन होगा, क्योंकि ऑब्वियस चीज़ है, कभी भी ऐसा नहीं हो पाएगा आइडियल कंडीशन में। तुम्हें आइडियल केस बता दिया था ना, आइडियली ऐसा हो सकता है किसी यूनिवर्स में जहाँ पे भगवान रहते हो, जहाँ पे आइडियल चीज़ें ऑपरेट करती हो, तो वहाँ पे एवरेज और मैक्सिमम लोड फिक्स होगा, इक्वल होगा, तो वहाँ पे वन होगा, वरना जनरली ऐसा पॉसिबल नहीं है, कभी भी ऐसा नहीं होगा। दूसरा, load factor भी डेली, मंथली और एनुअली हो सकता है। बिल्कुल सही बात है भाई, जैसे लोड कर्व डेली, एनुअली और मंथली हो सकते हैं, एवरेज लोड भी डेली, मंथली एंड एनुअली हो सकते हैं, तो भाई load factor भी डेली, मंथली एंड एनुअली हो सकता है। तो जैसे ही कर्व है वैसे ही हम लोग कई सारे बना सकते हैं। तीसरा, load factor play key role in determining overall cost of per unit generated. समझ में आ रहा है, ये तो अभी हमने देख ही लिया, क्योंकि जो कॉस्ट जो निकलेगी ना जनरेटेड की, वो यूटिलाइजेशन के ऊपर डिपेंड करेगी कि तुम्हारा जो प्लांट रन कर रहा है ऑन एन एवरेज वो क्या पचहत्तर परसेंट रेटेड कैपेसिटी के आसपास है, तो वहां से तो ये कौन डिसाइड करेगा पचहत्तर परसेंट, तो एवरेज लोड, और एवरेज लोड अल्टीमेटली ये सारी चीज़ें आ जाती हैं load factor के अंदर। तो इसीलिए हम कह सकते हैं कि load factor एक अगर फिजिकल सिग्निफिकेंस पूछा जाए तो load factor जो है एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है cost of per unit generated की, कि उसको डिसाइड करने में कि कितने रुपए रखनी है। ठीक है, समझ में आ रही बात ये। तो load factor ये अगर ज़्यादा हो गया तो ऐसे केस में कॉस्ट ऑफ यूनिट जनरेशन कम हो जाएगा। समझ में आ रही बात है। इसको, इसको मैं एक बार और भी समझा देता हूँ, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है जिनको नहीं समझ में आया। तो अगर मान के चलते हैं हमारे पास कोई ऐसा प्लांट है जिसका एवरेज लोड और मैक्सिमम डिमांड के बीच में कम गैप है, प्लांट ए, वहीं पे एक ऐसा प्लांट है प्लांट बी जिसके अंदर बहुत ज़्यादा गैप है। तो देखो एवरेज लोड मान के चलते हैं दोनों प्लांट का सेम है, यानी कि प्लांट ए का भी एवरेज लोड यहीं पर है और प्लांट बी का भी एवरेज लोड यहीं पर है, दोनों का एवरेज लोड तो सेम है, ठीक है, लेकिन पहले वाले में मैक्सिमम डिमांड ज़्यादा है, सॉरी कम है compare to the plant B. तो ऐसे में क्या होगा, प्लांट ए की कैपेसिटी ये हो गई, प्लांट बी की कैपेसिटी ये हो गई। ना ऐसे केस में क्योंकि प्लांट ए की कैपेसिटी कम है compare to the plant B capacity, तो ऑब्वियस सी चीज़ है यहाँ पे कॉस्ट ऑफ यूनिट जनरेशन कम होगा compare to the cost of unit generation in plant B. Obvious चीज़ है, क्योंकि देखो क्या होता है, जितना बड़ा प्लांट लगाओगे और उतने उसको एक तो प्लांट बड़ा लगा रहे हो, फिर ऊपर से चला भी उसे कम रेटेड पर रहे हो, तो वो महंगा पड़ेगा। ये चीज़ हमने सीखी थी, तो आई होप ये चीज़ क्लियर हो गई होगी, कोई डाउट नहीं होना चाहिए आपको। अगर आपको मेरे एफर्ट पसंद आ रहे हैं यार, इतनी जो रिसर्च करके आपके लिए बना रहा हूँ, इतना डिटेल में जाके बिल्कुल घुस के और बिल्कुल समुद्र के गहराइयों में जाके हम लोग load factor को आज समझे हैं। अगर आपको ये लेक्चर्स पसंद आ रहे हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, लाइक कर सकते हैं, सुपर थैंक्स भेज सकते हैं, बहुत अच्छा लगेगा मेरे को, और शेयर कर सकते हैं जितने ज़्यादा लोगों तक आप इस चीज़ को पहुंचा सकते हैं। तो अब यहाँ तक अगर हम बात करते हैं तो हमने load factor भी सीख लिया है। अब आने वाले समय में इन सब का इस्तेमाल करके, यानी कि जो भी देखो एक बात ध्यान रखना, ये जितने भी लोड वाली चीज़ें चल रही है ना, load curve, load factor, load duration curve और demand factor, ये सब, ये सब यार कनेक्टेड हैं एक दूसरे से, और ये सारी चीज़ें ही मिलजुल के आने वाले लेक्चर्स को तैयार करेंगी। तो इसलिए अगर आपने लेक्चर्स नहीं देखे हैं तो रिवाइज करते रहो, क्योंकि अब हम बात करने वाले हैं सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ diversity factor की। अगले लेक्चर में मिलेंगे और diversity factor को भी इतना डिटेल में जाके बिल्कुल समुद्र में गहराइयों में उतर के सीखेंगे। आपने अपना कीमती समय दिया उसके लिए धन्यवाद। कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में बता सकते हो।